हे हेलो वन, मैं हूं आपका अपना भाई Samjha Do Bhaiya और आज की crypto news and bitcoin analysis शुरू करते हैं। दोस्तों आज है गुरु पूर्णिमा, तो सबसे पहले तो आप सभी को गुरु पूर्णिमा की शुभकामनाएं और आप सभी के गुरुओं के चरणों में भी मेरा प्रणाम, क्योंकि हमारे यहाँ पर इसको काफ़ी बड़ा दिन माना जाता है। देखो आज CPI number release होगा, वो आपको पहले से ही पता है, ठीक है। काफ़ी दिनों से हम इसके बारे में डिस्कशन करते हुए आ रहे हैं और ध्यान रखना आज किसी भी तरीके से कोई ट्रेड तो मत ही लेना, मैं तो यही कहना चाहूंगा, because आज बोथ साइड लिक्विडेशन होने के चांसेस हैं शॉर्ट एंड लॉन्ग के। और मॉर्निंग से ही मैं काफ़ी रिपोर्ट्स वगैरह देख रहा हूँ, कुछ ट्वीट्स भी मैंने देखे जो कि बिल्कुल फेक थे और वो ब्लॉकचेन वालों ने भी इसको कवर करा है कि a fake report said that the US CPI rose 10.2% year on year in June, और इसकी वजह से स्टॉक मार्केट में भी गिरावट आई और crypto में भी हमें गिरावट देखने को मिली। तो देखो फेक ट्वीट्स वगैरह से आप बच के रहे, रिपोर्ट से दूर रहे, कुछ भी किसी भी तरीके से कोई ऑफिशियल अपडेट आएगी ना, वैसे यूएस का जो CPI number है शाम को 6-7 बजे के तकरीबन आ जाएगा, जैसे मुझे मिलेगा सुपर फास्ट तरीके से मैं टेलीग्राम पर आपके साथ शेयर कर दूंगा, तो आज टेलीग्राम को जरूर से ज्वाइन कर लेना, ठीक है। लिंक आपको वीडियो की डिस्क्रिप्शन बॉक्स में मिल जाएगा। अच्छा कल आपको याद हो हम क्या डिस्कशन कर रहे थे कि भैया एक बियर फ्लैग हमें बनता हुआ दिख रहा है, कुछ इस तरीके का मोमेंटम होगा, अभी देख लेते हैं। यहाँ पर आप देख सकते हो कि ये जो बियर फ्लैग है कहीं ना कहीं हमें टूटता हुआ देखने को मिल रहा है। अगर US CPI number expectation के अकॉर्डिंग नहीं उतरा या फिर कुछ ज़्यादा आया तो यहाँ पर देखो क्या हो सकता है, जो हमने देखा भी था कि एक रीटेस्टिंग के बाद में अगेन हमें डाउनसाइड मूवमेंट देखने को मिल सकता है, कुछ इस तरीके से यहाँ पर ये रीटेस्ट करने के बाद में नीचे की तरफ जा सकता है, ठीक है। तो इसका जरूर से ध्यान रखना। और हाल फिलहाल जो हमारा खतरनाक वाला सपोर्ट है जो कि है 19,200 या 150 के आसपास का, वो इसे हाल फिलहाल तो रोके हुए, लेकिन मुझे नहीं लगता कि अगर CPI number expectation से ज़्यादा आता है या फिर ऊपर नीचे कुछ हो जाता है तो bitcoin अपने इस सपोर्ट को रखेगा या फिर यहाँ पर रुकेगा, ठीक है। यहाँ पर S&P 500 को भी आप देख सकते हो कि इसमें भी हमें पुल बैक देखने को मिला है। तो भैया अगर यूएस मार्केट में गिरावट होती है तो नो डाउट crypto या फिर bitcoin में भी हमें गिरावट तो देखने को मिलेगी ही। और अभी आप फंडिंग रेट देखोगे तो भैया फंडिंग रेट सारी की सारी ही नेगेटिव चल रही है, वो चाहे बाइनेंस हो वो चाहे Gate.io हो। तो इस सिचुएशन में देखो क्या होता है कि जो एक्सचेंजेस होते हैं उनको पता है कि भैया सारे के सारे एक्सचेंजों के ऊपर ही अगर शॉर्ट लगी हुई है तो उनका नुकसान हो सकता है, तो यहाँ पर लिक्विडेशन का गेम हो सकता है। फिर भी इसलिए मैं कह रहा हूँ आपसे कि आज ट्रेड ना लो तो वही अच्छा है। अच्छा ट्रेड को लेकर एक बात आपसे कहना चाहूँगा, काफ़ी लोग मुझे बोलते रहते हैं अक्सर, और कल नहीं बोला है मतलब काफ़ी बार बोला है कि यार भैया हमसे ट्रेड नहीं होता। और जितने भी इस मार्केट में अभी लोग हैं ना जो इस वीडियो को देख रहे होंगे, इन्वेस्टर ही इस मार्केट को ब्लेम कर रहे हैं या फिर इस मार्केट को स्कैम मार्केट कर रहे हैं। जो ट्रेडर है, जो डेली ट्रेड करते हैं, उनको पता है कि इस मार्केट में कितना पोटेंशियल है। अच्छा आपको ट्रेड करना नहीं आता तो एक काम करो, धीरे धीरे आप सीखो, मैंने पूरी प्लेलिस्ट बनाई है, उनको जाके देख लो। मेरे से समझ में नहीं आ रहा तो किसी और से समझो, पेपर trading स्टार्ट कर दो। आपको लगता है ना कि भैया मैं तो एक्चुअल ट्रेड नहीं ले पाऊंगा, मुझे तो डर लगता है मेरा पैसा चला जाएगा, भैया पेपर ट्रेड करना स्टार्ट कर दो, बोले तो एक बार पैटर्न बनाओ चार्ट पर और देखो कि यहां पर अगर मैं एंट्री लेता हूं तो क्या मेरे इस टारगेट तक बीटीसी आता है या नहीं। जब बीटीसी वहां पे आएगा तो आपका इतना कॉन्फिडेंस बढ़ जाएगा कि हाँ मैंने जो यहां पर चार्ट पे चीजें बनाई, सपोर्ट रेजिस्टेंस मैंने बनाए, वो काम करें, और यहां पर देखो पेपर के ऊपर मैंने जो चीजें लिखी थी वो सही तरीके से काम करी है। इसी तरीके से महीने 1.5 महीने तक करते रहो, आपको पता लगेगा कि भैया आपकी प्रेडिक्शन में कितना दम है, ठीक है। और ऑनेस्टली मैं बोल रहा हूं कि जिसको इस मार्केट में अच्छे से ट्रेड करना आ गया तो भैया अल्टो वाले फॉर्च्यूनर खरीद सकते हैं और फॉर्च्यूनर के सपने देखने वाले BMW खरीद सकते हैं, ठीक है। ऑनेस्टली मैं बोल रहा हूं, ये चीज ध्यान रखना। तो पेपर trading कर सकते हो अगर आपको थोड़ा डर वगैरह लगता है। अब बाकी मार्केट की न्यूज अपडेट्स ले तो यहां पर कजाकिस्तान के प्रेसिडेंट ने अभी एक साइन दिया है कि भैया Kazakhstan president sign law increasing tax burden for crypto miners. देखो आपको पता है या फिर नहीं भी पता हो तो बता देता हूं, दुनिया भर में जितनी भी माइनिंग हो रही है उसका एक काफी बड़ा हिस्सा कजाकिस्तान में, यानी कि कजाकिस्तान टॉप कंट्री है जहां पर अभी crypto की माइनिंग वगैरह चल रही है। और इससे रिलेटेड मैंने काफी अपडेट्स आपको पिछले कुछ महीनों में बताई है। तो यहां पर एक नेगेटिव अपडेट बोल सकते हैं कि वहां के जो प्रेसिडेंट है वो crypto माइनर्स के ऊपर टैक्स को इंक्रीज करने के ऊपर बात कर रहे हैं। इसके अलावा यहाँ पर ट्विटर से जुड़ी हुई और इलॉन मस्क, देखो इसको जीके की तरह देखो, जनरल नॉलेज की तरह या फिर जनरल न्यूज की तरह। और वैसे डायरेक्टली ये crypto से रिलेटेड नहीं है, लेकिन इनडायरेक्टली कंप्लीटली ये crypto से रिलेटेड है, आपको बताने की जरूरत नहीं है because Elon Musk और crypto का किस तरीके का संबंध है। तो जैसा हम एक्सपेक्ट कर ही रहे थे, लगभग लगभग सभी लोगों को लग रहा था कि भैया इलॉन मस्क ने ये डील से हाथ हटाया तो ट्विटर वाले इनके ऊपर केस वगैरह कर सकते हैं। तो वही हुआ कि ट्विटर ने अभी इलॉन मस्क के खिलाफ केस दायर करा है, सू करा है, तो ये भी एक अपडेट है। और इसके अलावा इलॉन मस्क को जो डोनाल्ड ट्रंप है, देखो अब तो इनका अकाउंट वगैरह बैन हो ही चुका है, तो यहाँ पर इन्होंने वापस से स्टेटमेंट दिया है और हाल ही में इन्होंने कहा था कि इलॉन मस्क डंप है और इसको कुछ नहीं आता है, ये सिर्फ ट्विटर के बहाने अपनी पब्लिसिटी वगैरह कर रहा है। तो यहाँ पर अगेन इनका स्टेटमेंट आया है कि ट्रंप से he could have made Musk drop to his knees, यानी कि आपको लगता है कि ये इनको इस तरीके से झुका पाएंगे या झुका सकते हैं? कमेंट करके जरूर से बताना। नेक्स्ट अपडेट की बात करें तो US Treasury call for public comments on digital asset policy following Biden executive order. देखो मैंने रिसेंटली आपको काफी अपडेट्स दी है कि भैया यूएस में ये हो रहा है, यूएस में फ्रेमवर्क की बात करिए, बाइडेन की एडमिनिस्ट्रेशन भी crypto के ऊपर जल्दी से जल्दी रेगुलेशन ला सकती है। और अभी जो ये अपडेट आई है ना कि US Treasury call for public comments on digital asset policy, यानी कि जो पॉलिसी बन रही है उनके ऊपर जो यूएस की ट्रेजरी है वो पब्लिक के भी कमेंट्स या फिर व्यूज जानना चाहती है। इससे हमें साफ पता लग रहा है कि यूएस गवर्नमेंट, यूएस की जो डिपार्टमेंट्स है वो crypto को लेकर सीरियस है, crypto के रेगुलेशन को लेकर काफी सीरियस है। इसलिए तो हमें एक के बाद ऐसी कुछ अपडेट्स देखने को मिल रही है। नेक्स्ट अपडेट की बात करें तो शिबा के बारे में अपडेट दूं तो बुरा, नहीं दूं तो बुरा। भैया कल भी मैंने कमेंट देखे कि आप भैया आप शिबा को कवर ही नहीं करते, क्या चाहते हो आप, जलते वगैरह हो गए इससे, ऐसा कुछ नहीं है। देखो आपका मन रखने के लिए मैं कुछ आपको गलत अपडेट नहीं देना चाहता या फिर डेली इसको कवर करने से कोई मतलब है नहीं, because daily ही कुछ ना कुछ अपडेट्स आती रहती है इनके ट्वीट्स वगैरह पे। लेकिन एक थोड़ी पॉजिटिव अपडेट है, आप इसको इस तरीके से ले सकते हो कि कम्युनिटी बढ़ रही है, ठीक है। हालांकि मैं वापस से कहना चाहूंगा वॉल्यूम नहीं आएगी, मार्केट के सेंटिमेंट नहीं सुधरेंगे तो इसकी प्राइस आप जो काफी लोग अभी आपको बता रहे हैं ना $1, $10, असलियत में इतनी चल जाएगी। हाल फिलहाल वो बिल्कुल दिमाग से निकाल दो, बस इतना सही कहूँगा, दिल से नहीं दिमाग से सोचो इस समय। बस एक ये पॉजिटिव अपडेट है कि शिबा के जो होल्डर्स है डे बाय डे इंक्रीज होते जा रहे हैं। ऑन चेन अगर हम रिकॉर्ड देखें तो वहां पर शिबा के जो होल्डर्स है उनकी संख्या बढ़ती जा रही है। ये एक पॉजिटिव बात है, ना कि shiba inu $10 चला जाएगा, इसके ऊपर मैं कुछ बात करूँ। नेक्स्ट अपडेट की बात करें तो यहाँ पर जो सोलाना है ब्रेव, इनके काफ़ी एड्स वगैरह भी आते रहते हैं यूट्यूब वगैरह पे। तो जो ब्रेव ब्राउजर है उन्होंने सोलाना के डीएप्स को सपोर्ट करा है। देख सकते हो आप ऑफिशियल ये इनका ब्लॉग है कि Solana dApp support now available for Brave wallet desktop user with mobile coming soon, यानी कि इन्होंने सोलाना के डीएप्स को सपोर्ट करना शुरू कर दिया। तो ये सोलाना के लिए एक पॉजिटिव बात है, लेकिन इस माहौल में ऐसी पॉजिटिव न्यूज अपडेट्स का किसी भी अल्टकॉइन पर इतना असर नहीं पड़ेगा, because लोग पैसा ही नहीं डालेंगे तो भैया प्राइस कहाँ से बढ़ेगी। हालांकि वेल्स की नज़रों में ये हमेशा से रहा है और रहेगा भी, because Solana में पोटेंशियल है, लेकिन हाल फिलहाल तो भैया सभी की तबीयत डाउन है, ठीक है। बस इतनी ही अपडेट मार्केट में आई थी, बाकी कोई स्पेशल या बड़ी अपडेट अभी तक तो आई नहीं, और जो कुछ मुझे अपडेट लगी काम की है वो मैंने आपके साथ शेयर कर दी। तो फिलहाल इस वीडियो में इतना ही। I hope ये वीडियो आपको पसंद आया होगा। तो वीडियो पसंद आया हो तो डेफिनेटली वीडियो को लाइक करना है, चैनल आप ही के काम का तो चैनल को भी सब्सक्राइब करके रख लेना है। मिलते हैं जल्दी नई अपडेट के साथ। टिल then, जय हिंद, जय भारत।